नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका गैन सेक्षन नोटूब चैनल में आज के इस वीडियो में आउट टू रिपेर विंडोज विच सीमडी और स्टेप बाइस्टेप गाइड हम आपसे बताएंगे क्योंकि कभी-कभी क्या होता है आपका जो सिस्टेम होता है वह चुरू करते हैं देखिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पर कमांड प्रॉम्ट ओपन कर लेना है कमांड प्रॉम्ट कैसे ओपन करेंगे cmd लिखेंगे विंडोज आर बटन प्रेस करेंगे cmd लिखेंगे या इस तरह से नहीं तो यहाँ टाइप है टो सर्स में cmd है वो कमांड मैं आपको step by step बताऊंगा और वो सभी कमांड description box में भी दे दूँगा कमांड बताता हूं आपको सबसे पहली हमारी कमांड है sfc scan now तो इसको कॉपी करेंगे आप कॉपी कर सकते हैं तो मैं कॉपी करता हूँ sfc space forward slash scan now लिखेंगे और interface करेंगे interface करने के बाद में यहां पर थोड़ा प्रोसेस होगा और यहां पर प्रोसेस को थोड़ा समय लग सकता है डिपेंड करता है यह आपके hardware configuration के उपर अभी verification मेरा पास से 6% हो चुका है यह पूरा 100% होने देते हैं और मिलते हैं 100% होने के बाद में देखिए दोस्तों जब तक यह 100% होता है आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना कंसिडर करिए और साथी साथ दोस्तों के साथ में इस वीडिय करिए यहां पर जो प्रोसेस है वेरिफिकिशिन की वह कम्प्लीट हो चुकी है और यहां पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है मतलब यहां पर हमारे सिस्टीम ओक है अब चलते हैं सेकंड स्टेप के ऊपर यहां पर हमने जो सेपसी वाला है वह हमने वर्क किया था आप देख स इसे कॉपी करते हैं और यहां से यहां पेस्ट करते हैं अब इसको एंटरप्रेस करते हैं अब यहां पर यहां पर अगर कोई भी आपको प्रॉब्लेम आता है तो आप यह वाला कमांड यूज करेंगे यहां पर मुझे कोई भी प्रॉब्लेम नहीं आया तो मैंने यहां पर कोई भी यह कमांड नहीं चलाया उसके बाद में हम देखते हैं अगर यह रिश्टोर हेल्थ काम नहीं करता है तो आपको यह थर्ड वाला यूट्स करना पड़ेगा थर्ड वाला कुन सा है यह वाला ठीक है इसको हम कॉपी करके यहां पर पेस्ट करके से इस एंटर कर सकते बड़ यहां पर नहीं करेंगे क्योंकि हमारे पास में कोई भी आपको अगर आता है तो आप करिए उसके बाद में है विंडोज अपडेट ट्रपल शूटर विंडोज अपडेट प्रोसेसिंग वाला इसको हम यहां से कॉपी करेंगे और यहां पर देखते हैं एंटर प्रेस करेंगे और यहां पर इन तरह का मैसेज आएगा और यहां से करेंगे और यहां पर प्रॉब्लेम जो भी हो वो डिटेक्ट होगी और यहां पर दिखके आएगा चेंडिंग चेकिंग पर पेंडिंग रिस्टार्ट वहां सब कुछ होगा और इस तरह से हमने यह चार्ट स्टेप है आपको बताए कि हम किस तरह से विंडोस को रिपेर कर सकते हैं वो भी कमांड प्रॉम से इस तरह के नए वीडियो जानने के लिए हमारे चानल को जरू सब्सक्काइब करें मिलते लिए नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद